हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। एंड अभी तक तो AIFF का जो भी था मतलब वो बद से बदतर हो चुका है। अभी तो, तो हम लोग कैसे कि पॉलिटिक्स हो गया, करप्शन हो गया, नेशनल टीम में पॉलिटिक्स हो गया, एलिगेशन लग रहे हैं ना, सब करप्शन, पैसा खा रहे हैं। लेकिन आज, आज के वीडियो में जो डिस्कस करने वाले भाई Women Harassment, और ये सुन के ना भाई आप सोचेंगे कि ये सच में फेडरेशन है या इसको कोई दूसरा नाम दिया जाए, और सच में आपका मूड एकदम गंदे तरीके से ऑफ होने वाला है। एंड आप सोचे कि भाई क्या कर रहे हैं लोग, क्या कर रहे हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। एंड यहाँ पर भाई ISL रिज्यूम हो चुका है। यस गाइस, ISL में हमें देखने मिले दो मैचेस। भले ही मैंने, अ, जो पहला वाला मैच नहीं देखा था, यहाँ पर Odisha FC ने ड्रॉप कर दिए पॉइंट्स, एंड साथ ही साथ यहाँ पर KBFC भी, अ, KBFC एंड जमशेदपुर FC ने 1-1 का ड्रॉ खेला है। आइए बात करेंगे। एंड यहाँ पर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री अनुराग ठाकुर जी, अ, अनुराग ठाकुर सर, तो उन्होंने ये जो Women Harassment के केस के ऊपर उन्होंने बोला है यहाँ पर AIFF को कि भाई कड़ी से कड़ी एक्शंस लीजिए। तो ये सब के टॉपिक के ऊपर बात करने की कोशिश करेंगे इस वाली वीडियो में। सो, यहाँ पर बात करेंगे पहले जो Women Harassment हुआ है ये केस, अभी ये केस क्या हुआ है मैं आपको सही से समझाता हूँ। सो, जो खड FC जो IW2 खेल रही थी, अ, इन गोवा, तो वहां पर उनके जो टीम के जो दो मेंबर्स है, दो प्लेयर्स थे, तो उन्होंने ये कंप्लेंट किया है। उन्होंने ये बोला है कि यार देखो कैसा है कि जब हम लोग रूम में थे तो वो जो है दीपक शर्मा, यहाँ पर क्या एग्जीक्यूटिव कमेटी AIFF की जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है, तो वो पहले से ड्रंकन थे, वो दारू पी के आ-, आए थे। एंड ऐसा दिखा, बोला जा रहा है कि उस, उनको डिनर नहीं मिला, उनको डिनर नहीं मिला, एंड that's why गुस्से हो गए वो। और गुस्से में आके ये जो दो प्लेयर्स का जो रूम था, दो वुमेन्स प्लेयर का जो रूम था, तो उसके अंदर आके, आ, उन्होंने, उन्होंने ये जो दीपक शर्मा है, उन्होंने ये दोनों वुमेन्स प्लेयर को, आ, थप्पड़ मारा एंड फिजिकली असॉल्ट भी किया। तो आप देख सकते हो भले उसने दारू पिया था, it doesn't matter, भले उसने दारू में था, दारू पिया था, लेकिन ही slapped both of the players and also physically assault भी किया था। तो उसी के लिए, उसी के चल के यहाँ पर इन्होंने कंप्लेंट किया है। और तो और ये इसकी बात नहीं है, जब ये लोग हिमाचल से दिल्ली जा रहे थे, ये पूरी टीम जा रही थी, तभी भी ये जो, अ, दीपक शर्मा जो एग्जीक्यूटिव हेड है, तो उन्होंने, अ, उन्होंने भाई वो दारू लेके आए थे एंड इनके सामने ये जो प्लेयर्स है उनके सामने पी रहे थे। That means अभी ये देख लो कि ये केस क्या गंदा है। एंड इसलिए ये जो वुमेन प्लेयर है, वुमेन्स प्लेयर है, तो उन्होंने यहाँ पर रिक्वेस्ट किया AIFF को कि भाई कड़ी से कड़ी एक्शन लिया जाए। एंड ऑल तो ऑल गोवा में जो पुलिस स्टेशन है, मतलब गोवा के आसपास जो, अ, पुलिस है, तो वहां पर भी कंप्लेंट की गई है, अ, कि भाई इसके ऊपर क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इसके ऊपर और आगे न्यूज है मैं आपको बताता हूँ। एंड इसी के ऊपर ये केस सुन के, सुनने के ऊपर यहाँ पर जो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है हमारे अनुराग ठाकुर जी, तो उन्होंने यहाँ पर AIFF को बोला है कि ये जो भी केस हो रहा है इसके ऊपर कड़ी से कड़ी एक्शन लेना चाहिए। एंड I want कि भाई प्लेयर्स की सेफ्टी फर्स्ट हो, इसीलिए, अ, जो एक्शन सही से लग रहा है एकदम कड़ी से कड़ी एक्शन ये जो भी ये बंदा है दीपक शर्मा उसके ऊपर लिया जाए। और, और तो और अभी क्या एक्शन लिया आपको, आपको बताता हूँ। तो जैसे कि मैंने बोला कि नंदित, अ, नंदिता शर्मा जो मैनेजर है, अ, ये खड FC की, एंड ये जो दीपक शर्मा है वो एग्जीक्यूटिव, अ, एग्जीक्यूटिव मेंबर है AIFF का। तो ये जो, अ, नंदिता शर्मा है वो मैनेजर है खड FC की, एंड साथ ही साथ वो, अ, women's committee, women's AIFF women's committee की भी है, अ, मेंबर है, एंड हिमाचल प्रदेश की जनरल सेक्रेटरी भी है। तो इन्होंने क्या किया, एंड साथ ही साथ जो हेड थे, ठीक है, वो, अ, गवर्नमेंट का, सॉरी वुमेन्स कमेटी हेड वेलेंका एल्मियो, ठीक है, वेलेंका एल्मियो, तो इन्होंने, इन्होंने क्या एक्शन लिया पता है आपको? तो ये, ये नंदिता शर्मा एंड, अ, वेलेंका एल्मियो, तो ये दोनों जाके वो जो प्लेयर्स है जिनके ऊपर फिजिकल असॉल्ट हुआ था, जिनको थप्पड़ मारा था, तो उन्हें बोलते हैं कि यार ये देखो ये कंप्लेंट आप फिर से ले लो, ये कंप्लेंट आप फिर से ले लो। एंड इसी के चलते यहाँ पर क्या बोला, अ, ये दोनों वुमेन्स प्लेयर ने कि भाई नहीं, हम ये कंप्लेंट नहीं लेंगे, we will stand our voices, हम लोग जिन हमने जो कंप्लेंट किया है उसी के चक्कर में रहेंगे। तो कैसा हाल में क्या इसका क्या सीन होता है कि कैसा है कि हाँ यार मेरा, मेरा हस्बैंड है तो इसको मैं निकाल देता हूँ, सॉरी इसके ऊपर कंप्लेंट नहीं होना चाहिए, तो ऐसा, अ, एक्शन लेने बोला। और देख रहे हो कि भाई आपस में मामला सॉल्व कर दे। तो भाई जो हैरेसमेंट हुआ है women harassment, it's next to level. अभी देखो इसका असर क्या होता है, अभी इसका असर क्या होता है देखो, अभी बहुत सारी जो यंग फुटबॉलर्स है, अ, जो ग-, वुमेन्स गर्ल्स में हो गए, ठीक है, बच्चे लोग हैं, तो ऑब्वियसली जब भी उनके पेरेंट्स ये न्यूज़ देखेंगे तो उनके ऊपर एकदम गंदा इंपैक्ट जाएगा और वो लोग ऑब्वियसली सोचेंगे भाई मतलब अच्छी खासी, अगर कोई भी अच्छी खासी प्लेयर देखे उसको बोलना है कि उनके पेरेंट्स के भाई ये मत खेल, फुटबॉल मत खेल, ये ऐसे वगैरह सीन हो रहे हैं, तो मैं नहीं चाहता कि तेरा सर वैसा हो, तू फुटबॉल छोड़ दे, बाकी क्रिकेट खेलते हैं तो दूसरा स्पोर्ट खेलते हैं, तो ये होगा, सच बता रहा हूँ ये होगा, बिकॉज ऑब्वियसली भाई वुमेन्स की सेफ्टी। और अभी ये सब ऐसा पढ़ के ऑब्वियसली आपको क्या लगता है जो वुमेन्स फुटबॉलर है, जो अपकमिंग यंगस्टर है, आ, वुमेन्स में या तो गर्ल्स में, तो उनको क्या लगता है कि उनके ऊपर असर नहीं होगा? डेफिनेटली असर होगा भाई, अगर फेडरेशन में ऐसे लोग हैं, फेडरेशन में ऐसे लोग हैं, प्लस ऑल दो यहाँ पर आपस में बोलते हैं कि भाई आप अपना कंप्लेंट फिर से ले लो, कुछ नहीं होगा ये वगैरह, अगर ऐसे लोग हैं तो आपको क्या लगता है अपना फुटबॉल ग्रो होगा? कोई आएगा सामने से खेलने के लिए? ऑब्वियसली नहीं आएगा ना भाई। लेकिन यहाँ पर एक अच्छी खबर ये है कि यार जो गोवा पुलिस है तो उन्होंने अरेस्ट कर दिया यहाँ पर दीपक शर्मा को अंडर सम और अदर, uh, सेक्शंस, तो उन्होंने, uh, इनको व्हाट इज इन्होंने दीपक शर्मा को उन्होंने, uh, व्हाट इज अरेस्ट कर दिया। एंड नाउ लेट्स सी, अभी तक और अपडेट आया नहीं, इन्वेस्टिगेट करेंगे यहाँ पर AIFF इन्होंने बोला है, सो लेट्स सी कि क्या होता है। एंड भाई देख रहे हो कि क्या चल रहा है, मतलब, uh, एक ऐसा फेडरेशन जहाँ पर पॉलिटिक्स चल रही है नेशनल टीम में, कोचेस का गंदे एक्सक्यूज चल रहे हैं, गंदा परफॉर्मेंस चल रहा है, AIFF प्रेसिडेंट खुद और बाकी सब मेंबर्स के ऊपर एलिगेशन लग रहे हैं कि भाई तुमने ये किया, तुमने करप्शन वगैरह किया, और अब तो ये वुमेन हैरेसमेंट। तो मैं तो बोलूंगा कि ऑब्वियसली ये दोनों चीज गंदी है, ये पॉलिटिक्स करप्शन ये भी गंदा है, ये वुमेन हैरेसमेंट ये भी गंदा है, बट पॉलिटिक्स हो गया, वुमेन हैरेसमेंट मतलब पॉलिटिक्स हो गया, करप्शन हो गया, एलिगेशन हो गया, वो फिर भी ठीक है, समझता है। बट अगर आप बात करोगे वुमेन हैरेसमेंट, वुमेन हैरेसमेंट भी आप कर, कर रहे हो तो, तो मैं तो बोल रहा हूँ कि फेडरेशन ही क्यों चला रहे हो आप, फेडरेशन ही क्यों चला रहे हो, बंद कर दो फेडरेशन, बंद कर दो फेडरेशन। फुटबॉल खेलने की क्या ही जरूरत है। जब आप एक फेडरेशन बनाते हो तो क्या सोचते हैं लोग कि भाई आप फुटबॉल के बारे में बात करेंगे, फुटबॉल को ग्रो करेंगे, बट ये यहाँ पर तो उल्टा ही हो रहा है, यहाँ पर पूरा उल्टा हो रहा है, यहाँ पर फुटबॉल की बात तो हो ही नहीं रही है, यहाँ पर, अ, एलिगेशन हो गया, करप्शन हो गया, अ, है ना, पैसा वगैरह हो गया, पैसा खाने का हो गया, वुमेन हैरेसमेंट, आई मीन इतना नीचे आप गिर सकते हो। I mean this is seriously a joke, seriously a joke. और मैं तो बोलता हूँ फीफा बैन करते हैं, फीफा अपने फेडरेशन को बैन करते तब मालूम पड़ेगा। और इतना गंदा बैन देना भाई बहुत मजा आ जाएगा। I will be happy, I will be happy भाई, I will be happy because this people deserve really justice. तो, अ, ये केस था वुमेन हैरेसमेंट का। एंड, uh, लेट्स होप कि जो वुमेन्स प्लेयर है वो दोनों जन एंड बाकी पूरी टीम, बाकी पूरी टीम वो भी खुद सेफ रहे एंड उन्हें कुछ ज्यादा हर्ट वगैरह कुछ हुआ नहीं रहेगा। तो दैट वाज द केस। अभी थोड़ा अपन आईएसएल में आ जाते हैं एंड, uh, यस आईएसएल रिज्यूम हो चुका था और, uh, यहाँ पर पहले मैच के बारे में बात करें जहाँ पर बीएफसी और ओडिशा दोनों टीम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैच था। क्यों? क्योंकि बीएफसी को ऑब्वियसली टॉप सिक्स में आना है तो उन्हें भी थ्री पॉइंट्स चाहिए थे। ऑन the other hand यहाँ पर Odisha FC after break, because बीच में कैसा एएफसी कप के मैचेस थे तो उन्होंने कोई भी आईएसएल मैच नहीं खेला था, लेकिन इसके पहले आ, वो सीएफसी के साथ हार चुकी थी। तो ये मैच बहुत इंपॉर्टेंट था कि अगर वो तीन पॉइंट्स लेते हैं तो they will put the pressure on other teams like Mumbai City और मोहन बगान टाइटल रेस में। लेकिन अभी क्या होता है कि उन्होंने पॉइंट्स ड्रॉप कर दिए, ये नील नील था मैच। भले मैंने मैच नहीं देखा बट हाईलाइट्स में अगर आप बात करोगे कि दो से तीन हमें गोल लाइन क्लियरेंस करते देखे, एक मतलब फॉल फ्रॉम Odisha FC, वहां पर उसने goal line goal line clearance किया। एंड जो शंकर थे बीएफसी के, वहां पर रॉय कृष्णा को अच्छा चांस था, uh, उसने पूरा हार्डवर्क कर दिया था, गुरप्रीत सिंह को गुरप्रीत सिंह के आगे ऐसा निकल गया था, लेकिन शंकर थे एंड उन्होंने गोल लाइन क्लियरेंस किया। लास्ट लास्ट में लास्ट लास्ट में ओडिशा वाले जो बोलते हैं कि हिट पोस्ट कर रहे थे, पोस्ट क्रॉस बार हिट किया था एंड बेंगलुरु को भी अटैक था, लेकिन this match ends in a draw. और इससे क्या होता है कि जो मोहन बगान फैंस है, जो मुंबई सिटी फैंस है, वो लोग ऑब्वियसली खुश होंगे because यहाँ पर Odisha FC ऐसा लग रहा था कि हाँ यार they will be winning, लेकिन थोड़ा मोमेंटम अभी डाउन हो चुका है और now the things will be more. अभी आज मोहन बगान खेलेगी तो वो उनके ऊपर भी नजर है कि क्या वो लोग पॉइंट स्टॉप करेंगे। अगर वो लोग जीत जाते तो I guess Odisha थोड़ा और चांस कम हो जाएगा। बट ये तो बात हो चुकी थी ओडिशा एंड बेंगलुरु की। अब थोड़ा आगे चलते हैं यहाँ पर what is Kerala Blasters and JFC. Yes guys, ये भी मैच सेमली इंपॉर्टेंट था। KBFC को ऑब्वियसली एक पॉइंट चाहिए थे या तो तीन पॉइंट चाहिए थे if I am not wrong qualify करने के लिए, लेकिन JFC को जमशेदपुर को तो मैच जीतना ही था या तो मतलब मैच जीतना ही था because obviously उनका होम ग्राउंड था, उन्होंने टॉप सिक्स में लड़े बनानी थी एंड ये मैच भी एंड हो जाता है वन वन ड्रॉ से। मैं बोलूँगा फर्स्ट हाफ में अगर बात करोगे uh, जब भी गोल आया डिमन टकॉस का केरला ब्लास्टर्स से, तो उसके पहले यहाँ पर जमशेदपुर एफसी को तीन या चार चांसेस थे जहाँ पर वो गोल मार सकते थे, बट वही कि last final product final end में फाइनल थर्ड में उन्होंने अपना डिसीजन मेकिंग सही से नहीं किया, that's why they didn't score a goal. And then फिर बाद में पर जस्टिन इमैनुअल एंड उसने असिस्ट दिया और डिमेंटाकॉस ने गोल मार दिया। भाई 16 गोल्स हो चुके हैं यहाँ पर डिमेंटाकॉस के, तो बहुत अच्छा था। और obviously fantasy winner, fantasy manager तो मेरे को तो पॉइंट्स मिलेंगे। डिमेंटाकॉस ने गोल मारा एंड उसके बाद जमशेदपुर इतना अटैक नहीं बना रही थी, but a beautiful long ball just before the half time, Elsinho का एकदम मस्त हाफ बॉल था, सॉरी लॉन्ग बॉल था एंड जो डिफेंस थी, जो ड्रिनिचिच वगैरह, वो लोग कुछ नहीं कर पाए एंड यहाँ पर सिवेरियो ने गोल मार दिया और इसी के साथ मैच वन वन था। सेकेंड हाफ में भी अटैक्स बना रहे थे, अटैक्स बना रहे थे। सेकेंड लास्ट लास्ट में दे वो दे वो अटैक्स थोड़ा थोड़ा, लेकिन कुछ हो नहीं पाया एंड उसी के चलते ये मैच ड्रॉ हो चुका है जमशेदपुर के लिए। Now still the race is on, top six के लिए रेस चालू है। Let's see कि क्या होता है। एंड या ये थोड़ा शोडाउन था आईएसएल का। I know बहुत लोग आईएसएल नहीं देख रहे, कोई लोग का मन नहीं कर रहा, I can totally understand, but वही मैं बोलूंगा कि अगर आपका मन है तो देख लो, नहीं है तो नहीं मत देखो, क्योंकि मैं किस मुंह से बोलूँ आप लोगों को, because एक फेडरेशन में, एक कंट्री में इतना कुछ चल रहा है गंदा थिंग्स, तो अभी भी मैं क्या ही बोलूँ। तो या या ये थोड़ी चीज़ थी। एंड या मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आपके क्या थॉट्स है, आप क्या कहना चाहते हो ये Women Harassment है ये सब की केस के ऊपर। Do let us know in the chat section. मिलेंगे एक नए वीडियो में, जब तक आप आपका एंड आपके फैमिली का ध्यान रखेगा। Bye bye, take care and इसी तरह हम लोग फॉलो करेंगे एंड सपोर्ट करेंगे इंडियन फुटबॉल को।